हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स Cricket चैनल और आज की इसमें बात करने वाले आईपीएल 2024 के Match no 14 की, जो कि खेला जाने वाला है Rajasthan Royals और मुंबई इंडियंस के बीच में। तो मैच का preview करेंगे, प्रेडिक्शन करेंगे, तो जरूर से इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। और मैच की बात करें उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, अगर आप आईपीएल में एक ट्रस्टेड साइट के ऊपर पैसे जीतना चाहते हो तो वो है Fun88. यहाँ पे मैच की प्रेडिक्शंस कर सकते हो, मैच जैसे मैच कौन सी टीम जीतेगी या फिर मैच में कितने रन बनेंगे, छः ओवर में, दस ओवर में, बीस ओवर में कितने रन बनेंगे, ये सब प्रेडिक्शंस कर सकते हो इनके स्पोर्ट्स एक्सचेंज पर, जहाँ पे आप लिया बैक कर सकते हो। यहाँ पे डिपॉजिट के कई सारे ऑप्शन है, आप अपनी Cricket की नॉलेज से प्रेडिक्शंस करके पैसे जीत सकते हो, जिससे आप बड़ी आसानी से अपने अकाउंट में विड्रॉ कर पाएंगे। डेल स्टेन इस साइट के ब्रांड एम्बेसडर है, जिससे आप समझ सकते हैं कि कितनी बढ़िया साइट है। तो अगर आप भी इस आईपीएल में अगर आपको लगता है कि आप प्रेडिक्शंस करते हैं, अच्छे प्रेडिक्शंस करते हैं, Cricket की आपको नॉलेज है, तो ज़रूर से जाइए Fun88 पर रजिस्टर कीजिए और पैसे जीतिए। डिस्क्रिप्शन में दिया गया Link यूज़ करोगे तो आपको पहले डिपॉजिट पर एक्स्ट्रा बोनस भी मिलेगा। तो भाइयों, पहले बात करेंगे Rajasthan Royals की टीम के साथ। Rajasthan Royals की टीम ने अभी तक दो मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दोनों ही मुकाबले ये जीते हैं। तो अभी तक इनके टूर्नामेंट की शुरुआत काफ़ी अच्छी रही है। पिछला मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ इन्होंने खेला था, जिसे इन्होंने बारह रनों से जीता था। पिछले मैच में उनके टॉप ऑर्डर में हमें कोलैप्स भी देखने को मिला था, पर उसके बाद रियान पराग और अश्विन ने पारी को संभाला था। एंड में ध्रुव जुरेल और शिमरन हेटमायर ने भी कुछ अच्छे शॉट लगाए थे, पर बैटिंग में हाईलाइट रहे थे रियान पराग। काफ़ी सालों से इस टीम के साथ जुड़े हुए हैं, पर अभी जिस तरीके से प्लेयर प्लेयर के तौर पर इवॉल्व कर रहे हैं, टीम का भी बहुत इनका फायदा हो रहा है। बिल्कुल एक मैच विनर के तौर पर यह जो है हमें देखने को मिल रहा है। एक जन के लिए थोड़ा सा कंसर्न होगा कि अभी तक पहले दोनों ही मैच में बटलर कुछ खास नहीं कर पाए हैं, तो टीम चाहेगी कि जल्द से जल्द बटलर भी अपने फॉर्म में वापस आ जाए। बॉलिंग की बात की जाए तो पिछले मैच में यूजी चहल को दो विकेट, नांद्रे बर्गर को दो विकेट और इसके अलावा आवेश खान को एक विकेट मिला था। और बाकी बॉलर्स का परफॉर्मेंस आप ठीक ही कहेंगे, क्योंकि टीम एंड में टारगेट डिफेंड करने में कामयाब रही थी। बाकी जाए मुंबई इंडियंस की तो इनकी शुरुआत तो बिल्कुल अपोजिट रही है Rajasthan Royals की। दो मुकाबले खेले और दोनों ही मुकाबले हारे हैं। इस समय जब मैं वीडियो बना रहा हूँ पॉइंट्स टेबल में ये सबसे नीचे है। पिछला मैच उन्होंने खेला था सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ और बहुत बुरा इनका बॉलिंग परफॉर्मेंस रहा था। हाँ, बैटिंग फ्रेंडली पिच जरूर थी, पर फिर भी दो सौ सतहत्तर रन इन्होंने कंसीड किए थे। बैटिंग में इसे चेस करने मेरे ख्याल से उन्होंने काफ़ी अच्छा एफर्ट किया था, पर फिर भी दो सौ सतहत्तर रन के मैच को अगर आप हारते हैं तो आप मैच बैटिंग में नहीं अपनी बॉलिंग में हारे हैं। बॉलिंग में जसप्रीत बुमराह को छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी बॉलर्स की पिटाई हुई थी, ऐसा कोई भी बॉलर नहीं था जिसका दिन कुछ ज़्यादा खास रहा हो। बैटिंग में टारगेट को चेस करते हुए रोहित शर्मा और ईशान किशन ने टीम को बहुत ताबड़तोड़ शुरुआत दिलाई थी। उसके बाद निहाल धीर और तिलक वर्मा ने भी बढ़िया पारियां खेली थी। एंड में टिम डेविड ने भी अच्छे शॉट लगाए थे और एक टाइम पे जरूर मैच में लगा था कि शायद मुंबई इंडियंस इस इंपॉसिबल लग रही टारगेट को चेस कर दी, पर हार्दिक पांड्या की पारी बहुत ज़्यादा काउंटर प्रोडक्टिव थी, उनकी पारी ने टीम को बहुत ज़्यादा कॉस्ट किया, पर फिर भी बाकी बल्लेबाजों की बढ़िया बैटिंग की वजह से टीम टारगेट के ठीक ठाक पास पहुंचने में कामयाब हुई थी। सिर्फ थर्टी वन रन से मुकाबला हारे थे, मार्जिन और भी बड़ा हो सकता था। ये मैच खेला जाने वाला है वानखेड़े में। टूर्नामेंट का वानखेड़े में पहला मुकाबला होने वाला है। हाई स्कोरिंग मैच रहेगा, छोटा ग्राउंड होता है, ड्यू भी आती है, तो टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करना ही ज़्यादा बेहतर ऑप्शन रहेगा। टारगेट चेस करने वाली टीम के जीतने के ज़्यादा चांसेस होंगे। मैच प्रेडिक्शन की बात की जाए तो मेरे ख्याल से होम टीम मुंबई इंडियंस अपने इस टूर्नामेंट में अपनी पहली जीत अपने होम ग्राउंड पर ही पाएगी। तो मेरा मैच प्रेडिक्शन है मुंबई इंडियंस। अपने राय जरूर से कमेंट सेक्शन में बताइए। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।